तो दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, होट स्पोर्ट कनेक्ट नहीं हो रहा है, तो उसको कनेक्ट कैसे करते हैं, सेटिंग कैसे करते हैं, जी हाँ, एक मोबाल से दूसरे मोबाल में अगर आप नेट चलाना चाते हो, लेकिन होट स्पोर्ट हैं कनेक करेंगे अभी समों हमको hot spot को on करना है तो setting आपको open करेंगे उसके बाद connection and sharing option है इसको touch करेंगे अभी आप यहां पे personal hotspot को open करेंगे ठीके अब सबसे परिए इसको चालू करने के बाद यहां पर दिखाएदेगा personal hotspot setting ठीके इसको click करेंगे इसको click करने के बाद यहां भी आपको एक नाम दिखाएंगा security वाला security पर click करेंगे और vpa2 personal पर click करेंगे इस पर click करने के बाद यहां भी password डालने के लिए बोलेगा तो हम मैं आपको दिखाने के लिए ऐसा ही password डाल रहा हूँ आप अच्छा password डाल दिजे password डाल दिया उसके बाद यहां पर हम tick mark पर click करेंगे टिक मार पर click करने के बाद हमारा setting हो चुका है और यहां पर अगर आपको connection में ok करना है तो यहां पर आपने किसी को block करके रखा है तो उसको unblock कर दिजे क्योंकि हो सकता है जिस password को आप connect कर रहे हो दूसरा mobile में उसको आपने इस mobile में block कर दिया होगा तो block list में आके उसको unblock कर दिजे अगर block करके रखा है तो तो ठीके इसके बाद बैका जाएंगे अभी हमारा हेवाला काम हो गया है mobile में अब इसमें हम ok करेंगे ठीके अब यहाँ पर क्या करेंगे इस mobile की setting आपको open करेंगे और wifi में जाएंगे वाइपार में जाने के बाद इसको चालू करेंगे ठीके अब जो भी network आएगा उस वाले mobile का इसमें हम यहाँ पर search करेंगे सबसे पहले ठीके तो यहाँ पर देख लिजे यह वाला network आगया इसको click करेंगे अब इसको click करने के बाद उसका password हमको यहाँ पर डालना पड़ेगा ठीके तो password डाल दिया अब connect करेंगे देख लिजे connect हो चुका है उपर भी आ रहा है देख लिजे तो इस तरीके से settings आप कर सकते हो उमेद कता हो आपको पता चल जाए गया होगा कि firegy connect यान कि hotspot connect नहीं हो रहा है तो उसको connect कैसे कते है हम में लेगे दोस्तों नए technology के वीडियो के साथ वीडियो को like कना चैनल करना है subscribe